हलो फैंड्स कैसे हैं आप सब में उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे मैं सुमी शर्मा टेक्नोशम चनल में आप सब का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज मैंने अखवार में एक न्यूज पड़ी और मैं उस न्यूज को देखकर चौक गया उसमें बताया गया है कि एक बंदे के पॉकिट में उसका काड रखा हुआ था पर्स के अंदर उसका काड रखा हुआ था लेकिन उस काड से पैसे निकाल लिये गए वो भी बिना काड को हाथ लगाए तो अगर आप भी ATM काड, debit काड या फिर credit काड का यूज करते हैं तो आपको भी साबदान होने की जरूरत है बेसिकली आज कल जादे दर काड, contact less काड आ रहे हैं इन काड के अंदर RFID टेग लगा होता है जिससे की आपको उसे swipe करने की भी जरूरत नहीं है और ना ही pin नाले की जरूरत होती है आप बस machine के पास उसे लेके जाएए अपने आपी payment हो जाती है तो contact less काड बेसिकली होते क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे माल लीजी ये काड है और यहाँ पर उपर आप देख रहे हो एक Wi-Fi जैसा symbol बना हुआ है यानि Wi-Fi का निशान यहाँ पर बना हुआ है इसका मतलब है कि ये काड contact less काड है यानि इसके अंदर RFID चिप लगी हुई है तो contact less काड बेसिकली काम कैसे करते है वो मैं आपको बता देता हूँ जब आप इस काड को PUS machine के पास लेके जाते हो तो इस काड की सारी information PUS machine को receive हो जाती है अब बेंकों ने 500 या 2000 रुपए के लिए कोई भी PIN की जरूरत नहीं होती है इसलिए अगर amount 2000 या 2000 से कम amount है तो वो बिना किसी PIN के और बिना कुछ किये केवल आप इस काड को उस PUS machine के पास ले जाएंगे तो आपकी payment इस काड से deduct हो जाएगी इसी का फायदा fraud करने वाले लोग उठाते हैं उनके पास एक PUS machine होती है और ये काड आपकी pocket के अंदर होता है जब वो PUS machine को आपकी pocket के पास लेके जाता है और 2000 रुपीज से कम का amount PUS machine में enter कर देता है तो वो amount आपके card से deduct हो जाता है और आपको पता भी नहीं लगता तो इस problem से बचने के लिए सबसे बढ़िया उपाय तो यह है कि आप अपने bank को contact करके बोल सकते हैं कि हमें contact less card नहीं चाहिए लेकिन अगर आप फिर भी इस card को रखना ही चाहते हैं तो उसके लिए कुछ साफधानिया रखनी की जरूरत है वो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो अब हम बात करते हैं कि इस problem से हम कैसे बच सकते हैं तो हमारे card के अंदर जो RFID चिप लगी हुई है यह RFID चिप radio babe के थुरू यानि radio frequency babe होती है उनके थुरू POS machine से contact करती है यानि सारा जो signal है वो POS machine receive करती है और सारा contact सारी detail इस card की machine को मिल जाती है अब अगर हम इसकी जो radio waves है उन्हें अगर हम इसके जो signal है उन्हें अगर हम block कर दे तो POS machine तक इस card के signal नहीं पहुँचेंगे अब signal block करने के लिए हमें जरूरत होगी metal की क्योंकि radio waves जो होती है उन्हें आप metal से ही रोक सकते हो आप इस तरह से जैसे ये leather है या फिर और कोई भी जैसे button है कोई भी चीज है उससे आप radio frequencies wave को रोक नहीं सकते जो wave होती है रेडियो waves होती है उन्हें आप नहीं रोक सकते तो इसलिए अगर आपका card आपके पर्स के अंदर भी है तब भी ये signal POS machine तक पहुँच जाते हैं और payment receive हो जाती है यानि जो fraud करने वाले होते हैं वो आपके card से payment निकाल लेते हैं उसके लिए सबसे आसान तरीका ये है जो घरों के अंदर silver foil होती है जिसमें हम खाना वगएरा pack करते हैं उसके अंदर आपको इस तरह से ले लेना है और card को इस तरह से इसमें आप लपेट लीजिए और card को इस तरह से लपेटने के बाद आप अपने पर्स के अंदर रख दीजिए जब आप इसे पर्स के अंदर रख देंगे माल ल आपको कहीं जरूरत होगी card को use करने की तो आप परस से जब इसे बाहर निकालेंगे तो silver file के अंदर लिप्टा हुआ ये card काफी अजीब सा लगेगा इसलिए ये गंदा लग रहा है तो इसके लिए और भी बहुत सारे options आते हैं जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरह के कुछ options आपको market में मिल जाएंगे online भी मिल जाएंगे इन सभी के link मैंने नीचे description में दे रखे हैं आप चाहें तो इन्हें purchase कर सकते हैं आप देखते हों यह है for teja for teja करके यह card आता है आप यहां देख सकते हो RFID NFC contactless blocking card no battery required तो इस card को basically use कैसे करना होता है आपको इसे परस के अंदर रखना है मालो मैंने यहां पर इसे परस के अंदर रख लिया उसके बाद हमारा जो card है RFID chip वाला जो card है उसको हम इसके पीछे रख देंगे इस तरह से आप इसे रख दीजे तो जब हम इसे इसके अंदर इस तरह से रखेंगे तब भी इसके signal को जो यह card है जो black वाला card मैंने यहां पर रखा है यह card signal को block कर देगा यानि अब आपके पर्स के अंदर जितने भी card हों आपके जितने भी ATM card, David card, credit card, RFID chip के साथ जितने भी card यहां पर है वो सारे card आपके save हो जाएंगे कोई भी दिक्कत नहीं होगी यानि इनके सब के signal सारे signals को यह card block करता रहेगा इसके अलावा आप देख सकते हो यहां पर यह दूसरा option भी हमें मिल जाता है यहां पर मैं दिखाता हूँ इस तरह का pack आता है ATM card sleeve 5 packs तो इसे open कर लेते हैं तो इसके अंदर आप इस तरह की 5 sleeve हमें मिल जाती हैं देख सकते हो आप यहां पर लिखा हुआ RFID और कुछ भी नही अंदर रख देना है इस तरह से और इस तरह से रखने के बाद आप इसे अपने purse के अंदर रख सकते हैं pocket के अंदर रख सकते हैं और आपका card save हो जाएगा कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है और यहां पर 5 sleeve हमें मिल जाती है और इसके अलावा तीसरा एक और भी option हमारे प हमें इसके साथ मिल जाती है और इसको open करके दिखा देता हूँ इस तरह का lock आपको यहां पर देखने हो मिल जाता है इसे जब आप प्रेस करेंगे तो यह open हो जाएगा यहां पर हमें कई सारे option देखने को मिल जाते हैं यहां पर आप कई सारे card इसके अंदर रख सकते हैं य अगर आप चाहें, तो बहां से जाकर इने परचेट कर सकते हैं, और आप अपने काड को बहुत ही आसानी से प्रोटेक्ट कर सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन बंदे मातरम!